नमस्कार दोस्तों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों रिसेंटली तीन बड़े एग्ज़ाम आपके होने हैं। आई थिंक आप किसी न किसी एग्ज़ाम को ज़रूर देने वाले हैं। सीपीआरआई का एग्ज़ाम होना है, एमपीटीओ का होना है और यूपी में आरवीएनएल का पेपर होना है। आज की इस वीडियो में तीनों पर विस्तार से थोड़ी चर्चा करेंगे। कंप्लीट लास्ट तक देखना, छोटा सा सुझाव देंगे क्या करना है पेपर में जब ऐसे एग्ज़ाम आपके सामने हो, ख़ास तौर से सीपीआरआई में बड़ा सवाल है, नेगेटिव मार्किंग है अथवा नहीं। तीनों में से कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो, वीडियो आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक ज़रूर देखना। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड ज़रूर कीजिए। ऐप में हम हर मंडे फ्री में प्रैक्टिस टेस्ट करवाते हैं, आप उसे अटेंड कर सकते हैं। आइए दोस्तों चर्चा की शुरुआत करेंगे। सबसे पहले हम जो बात करने जा रहे हैं दोस्तों वो करेंगे सीपीआरआई के बारे में। सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट में अभी वैकेंसी आई थी, पोस्ट का नाम था टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट। काफ़ी शानदार वैकेंसी है, 2800 ग्रेड पे की वैकेंसी है। आईटीआई वालों को सीधे अगर 2800 ग्रेड पे की वैकेंसी मिले तो बहुत बढ़िया होती है, क्योंकि राजस्थान टेक्निकल हेल्पर में 2800 ग्रेड पे आपका 12 वर्ष बाद पहुंचता है। हालांकि UPRVUNL और UPPCL TG2 के कंपैरिजन में तो ये भी पे स्केल थोड़ा कम है, बट फिर भी अगर आप चाहें तो अच्छा स्केल मान सकते हैं। इसमें जो वैकेंसी आई थी उसका सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न जो है ना वो उन्होंने पहले तो जारी नहीं किया, लेकिन अब एग्ज़ाम आने से पहले उन्होंने दे दिया है। अब बात ये है गुरुजी, नेगेटिव मार्किंग का अभी भी क्लियर नहीं हो पाया, बताऊंगा, थोड़ा सा वेट कर लो। बहुत सारे बच्चों को एग्ज़ाम पैटर्न का नहीं पता तो पहले वही शेयर करना चाह रहा हूँ, प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा। 90 मिनट का समय आपको मिलेगा, लगभग डेढ़ घंटा बोल सकते हो आप। 100 mcq होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी रेशियो के हिसाब से देखें तो 54 सेकेंड एक क्वेश्चन को मिल रहे हैं, यानी इस दौरान क्वेश्चन को पढ़ना भी है, हल भी करना है, क्लिक करना है, सेव भी करना है, सब कुछ करना है। इसका मतलब स्पीड तो चाहिए कैलकुलेशन की, प्रैक्टिस थोड़ी सी करके जाना, ठीक है। और जो इसमें हंड्रेड क्वेश्चन होंगे उसके टोटल पांच पार्ट रहेंगे। अच्छी बात क्या है, सेम वही पांचों पार्ट है जो आपके DRDO एग्ज़ाम में होने। तो जिन बच्चों ने हमारे DRDO वाली सीरीज ज्वाइन कर रखी है उन बच्चों को मैं सुझाव देना चाहूँगा कि आप वो सभी तेरह टेस्ट अटेंड करें और पूरी प्रैक्टिस करें, क्योंकि सेम चीज़ें हैं। फ़र्क इतना सा है कि 40 क्वेश्चन टेक्निकल के आएंगे, DRDO में 80 क्वेश्चन आएंगे, इतना सा ही फ़र्क है। बाकी चारों पार्ट के 15-15 क्वेश्चन आएंगे, DRDO में 10-10 क्वेश्चन की संभावना हम जता पा रहे हैं। 15 क्वेश्चन में क्या-क्या आएगा, सेम वही जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग है ना, और क्या-क्या रह गया, इंग्लिश और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी मैथ। ये सेम चीज़ें आएगी, मैं बता भी चुका हूँ, टाइम देने की ज़रूरत नहीं है। गुरुजी पॉइंट पर आओ कि नेगेटिव मार्किंग है अथवा नहीं। देखो मेरे दोस्त, अगर मैं CPRI में नेगेटिव मार्किंग की बात करूं तो इसकी दो बातें होती हैं, ठीक है ना। पहला पॉइंट तो होता है कि नोटिफिकेशन में साफ-साफ लिख दिया जाए। अब गुरुजी नोटिफिकेशन में तो नहीं लिखा है अथवा नहीं, अगर नोटिफिकेशन में मेंशन हो तो वो सबसे बेटर माना जाता है, लेकिन यहाँ नहीं है। तो कहते हैं अगर नहीं बताया गया हो नेगेटिव मार्किंग है अथवा नहीं, तो ये माना जाता है कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। अगर नहीं मेंशन हो कहीं भी कि नेगेटिव मार्किंग है अथवा नहीं, तो ये माना जाता है कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। पॉइंट क्लियर है। दूसरा, एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं, एडमिट कार्ड पर कहीं भी मेंशन नहीं है, और आजकल तो एडमिट कार्ड पर मेंशन करते भी नहीं है, क्योंकि सभी पोस्ट के लिए जनरल इंस्ट्रक्शन और वो सब सेम रखते हैं, तो एग्जाम पैटर्न एडमिट कार्ड पर नहीं छापते हैं आजकल। एक ऑप्शन और है आपके पास कि जिस समय क्वेश्चन पेपर को अटेंड करो वहाँ हो सकता है कि सारी डिटेल लिखी हुई मिल जाए, तो क्वेश्चन पेपर को अटेंड करो, उस समय जो इंस्ट्रक्शंस आए उन पर एक बार थोड़ी नज़र डाल देना, एक मिनट में पढ़ लोगे सारा।
पाँच दस लाइनें होगी, है ना, पाँच पाँच दस दस सेकंड में पढ़ोगे तो एक मिनट में पूरी हो जाएगी। वहाँ क्लियरली मेंशन अगर किया हुआ हो कि नेगेटिव मार्किंग है अथवा नहीं, तब तो दी बेस्ट है। वहाँ भी नहीं लिखा हुआ हो तो नो डाउट हमें इसी पॉइंट के साथ जाना है कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और जब नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है तो मैं एक पॉइंट हमेशा बताता हूँ कि सारे क्वेश्चन अटेंड कर कर आने, कोई भी पार्ट आपको छोड़ना नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक बात है। ये था सीपीआरआई का, मुझे लगता है सबको रिप्लाई मिल गया। और अगर आप भी प्रैक्टिस करना चाहते हैं इसकी तो हमारी DRDO वाली सीरीज ज्वाइन कर लो, सेम सीपीआरआई में भी वही आना है। गुरुजी अब आते हैं UPRVUNL TG2 पर। देखो मेरे दोस्त, अगर आप यूपी से हो तो इससे बढ़िया पूरे वर्ल्ड में आपके लिए कोई नौकरी नहीं है। इसलिए जितना पोटेंशियल अपने अंदर है, जितना दम अपने अंदर है, वो सारा दम इस पर लगा दीजिए, क्योंकि हमें नौकरी चाहिए। इसमें आपको पेपर जो आएगा तीन घंटे का समय मिलेगा, यानी 180 मिनट आपको मिलेगी। कुल आपके इसमें क्वेश्चन जो रहेंगे वो 200 क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें से 150 टेक्निकल के होंगे और 50 क्वेश्चन नॉन टेक के होंगे, जिसमें हिंदी होगा, जनरल अवेयरनेस होगा और एक मैं ध्यान से देख नहीं पाया, मुझे याद आ नहीं रहा, रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ। कुल आपके इसमें 200 क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पर ये टेक्निकल वाला पार्ट जिसका मतलब सुझाव दे रहा हूँ, ये टेक्निकल वाला पार्ट जिस बच्चे का स्ट्रोंग होगा ना, वो आगे निकल सकता है। क्योंकि नॉन टेक में देखो हिंदी आएगी, हिंदी जनरली बच्चे समझ जाते हैं, कर लेते हैं, अलंकार आएगा, प्रत्यय, उपसर्ग, संधि विच्छेद हो जाता है। जनरल अवेयरनेस देखो अगर उन्नीस सौ सैंतालीस का पूछ लिया तो सबके लिए टफ है, लेटेस्ट आया तो सबके लिए ईजी है। तो इस तरह के क्वेश्चंस जब आएंगे तो हो जाएगा। एक इसमें पार्ट हो रहा है, सॉरी मैं रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ अभी। तो ये नॉन टेक वाला है, अच्छे से इसे भी कर सकते हो, लेकिन यहाँ टेक्निकल वाले पर आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, ऐसा मेरा मानना है। तैयारी कीजिए, टेक्निकल सबसे ज़्यादा फ्री वीडियो हमने उपलब्ध करवा रखे हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइए, चैनल में प्लेलिस्ट बनी हुई है, जिस टॉपिक पर क्वेश्चन चाहिए आप वहाँ से क्वेश्चन देख सकते हैं। ठीक है गुरुजी, UPRVUNL के बाद में अभी आपका MPTO का पेपर भी है। अच्छा, एक चीज़ और बता दूं, कई बच्चे ऐसे थे जिनका MPTO और UPRVUNL का सेम डे है, तो मैं सुझाव दूंगा आप UPRVUNL का दें, क्योंकि वहाँ पर सीटें ज़्यादा हैं, TO में सीटें कम हैं। अब देखो भाई, अगर आप MP से हैं तो प्राथमिकता इसी को देंगे, लेकिन किसी और स्टेट से है तो मेरे दोस्त पोस्ट का नाम है अधिकारी, और नाम में तो बहुत कुछ होता है, पता है आपको। प्रशिक्षण अधिकारी बोला जाता है इन्हें। तो अधिकारी शब्द अपने आप में बहुत बड़ा है, इसलिए इस पोस्ट के लिए आप लगा दीजिए दमखम जितना लगा सकते हैं। 75 क्वेश्चंस आएंगे इसमें, 50 क्वेश्चन टेक्निकल के हैं, 25 क्वेश्चन नॉन टेक के हैं। नॉन टेक में इंडिया जी के, एमपी जी के, मैथ, रीजनिंग, कंप्यूटर सब डाल रखा है। तो अभी 16 तारीख को पहले मैकेनिकल वालों का हो जाएगा, है ना। तो फिर हम देखते हैं कि क्या कुछ पूछा गया, उस पर थोड़ा एनालिसिस करेंगे तो मुझे लगता है हमें वहाँ से थोड़ी हिंट मिल सकती है। खैर, मेन पार्ट आज का जो CPRI वाला था, जहाँ तक मेरा मानना है मेंशन नहीं होती है तो नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को। वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों को इसे फॉरवर्ड ज़रूर करें।